नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु धवन और आज जो टॉपिक है वो एपिडाइमल सिस्ट है, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि एपिडाइमल सिस्ट मेरे को पेन करने चालू कर दिया है, एपिडाइमल सिस्ट की वजह से मेरे को बहुत डिस्कम्फर्ट होता है। देखो, ऐसा होता है कि cyst जो होती है ना, बोली सिंपल cyst, क्योंकि बहुत अलग अलग होती है, इकोजेनिक सिंपल cyst भी होती है, हाइपोइकोनिक इकोजेनिक cyst होती है, बहुत अलग अलग cyst के टाइप होते हैं। बट अगर आपके पास cyst है और वो आपको पेन कर रही है तो उसके पीछे जानो कि कौन सी cyst है। अगर आपके पास कोई भी cyst लिखे तो उसको एक बार गूगल ज़रूर करो कि वो cyst है क्या, किस तरीके की cyst होती है। क्योंकि जैसे अभी मैंने पिछली एक वीडियो बनाई थी माइक्रोथिलियासिस के ऊपर, तो इसी तरीके से आप एक बारी सर्च ज़रूर करो, चाहे गूगल हो, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आपको भी होनी चाहिए आपका प्रॉब्लम क्या है बेसिकली। तो एक बारी अगर आपके पास cyst डिटेक्ट हुआ है आपकी रिपोर्ट्स में तो आप ज़रूर उसको एक बारी गूगल पे सर्च करो, उसके बाद उसको देखो, जानो कि अगर वो पेन क्रिएट करे, क्योंकि सारी cyst पेन नहीं देती है। और सब मैं बोलूँ तो cyst का एज सच कोई रोल नहीं होता कि आपको कोई इनफर्टिलिटी करे या आपको ब्लॉकेज करे। हाँ, कुछ रेयर केसेस देखे हैं बट उनकी केसेस अलग होते हैं। जैसे एक डक्ट का केस आया था हमारे पास, उनके जो इजैकुलेटरी डक्ट्स थे उसके अंदर ही cyst हो गई थी, जिसकी वजह से स्पर्म बाहर नहीं आ पाता था, जिसकी वजह से वो azoospermia के पेशेंट बन गए थे। उसको हम एक तरीके से ऑब्स्ट्रक्टिव azoospermia में काउंट करते हैं। बट वो cyst कहाँ थी? वो थी इजैकुलेटरी डक्ट्स में, मतलब जहाँ पर स्पर्म को बाहर निकलना चाहिए था, जहाँ पर इजैकुलेशन के बाद एक डक्ट से निकलना चाहिए था, वो डक्ट ही जैम थी। जैम होने की वजह से क्या हुआ कि स्पर्म बाहर नहीं आता था, तो इसलिए वो दिक्कत देती। अब एपिडाइमल सिस्ट होती है हमारी टेस्टिस के पीछे एक लेयर के ऊपर एक cyst होना या गांठ होना। टिश्यू होते हैं, टिश्यू की ग्रोथ कहीं पे भी हो सकती है, ये समझ लीजिए टिश्यू की ग्रोथ कहीं पे भी हो सकती है। और वो cyst कहाँ पर बनी हुई है? एपिडाइमल के पीछे, जहाँ पर हमारी वेन्स भी जुड़ी हुई होती है। ऐसा जो अगर मैं आपको एक पूरा डायग्राम दिखाऊंगा इस वीडियो में तो नहीं, बट नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगा कि टेस्टिकल्स के पीछे एक लेयर होती है, लेयर के ऊपर cyst होती है और वो cyst आपको पेन नहीं देती, कुछ रेयर केसेस में पेन अकर करती है। अब उसमें पेन हो रहा है, cyst है आपको, उसका अगर मैं नॉर्मल अगर मैं बात करूं कि वो आपको ज़्यादा बहुत बड़ा आपको दिक्कत दे देगी, आप फर्टिलिटी इशू आएंगे या कुछ आपके स्पर्म काउंट लो करेगा, नहीं करता। ऐसा मैं बोलूँ कि बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको एपिडाइमल सिस्ट से नहीं होती। जब वो आपको एपिडाइमल लेयर जब फ्लूइड सिक्रेशन चालू होती है तब आपको दिक्कत देता है, उससे पहले कुछ नहीं। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को एपिडिमाइडल लेयर जो है वो बल्कि हो जाती है। अगर आप पेशेंट्स देखते हो, अपनी रिपोर्ट्स देखो, बल्कि के साथ cyst होती है। जब बल्कि होगी तो इट मीन्स कि इन्फ्लेमेशन है, तब वो आपको पेन क्रिएट करती है, ना कि तब तक तो आपको दर्द भी नहीं देती है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें अलग अलग होती हैं। बट फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि नीचे की तरफ गांठ है और छूने पे ऐसा लगता है कि कोई नॉट सी बनी हुई है, तो सबसे पहले जाओ एक स्कैन करवा कर आओ, अपना स्क्रोटल डॉपलर करवा कराओ या यूएसजी स्क्रोटम जरूर करवाओ, जिससे ये एनालाइज हो सके कि आपको दिक्कत क्या है अभी। क्योंकि नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि छूने पे सर गांठ लग रही है, अब छूने पे गांठ लग रही है, वो गांठ है कैसी ये भी नहीं पता आपको। तो जाओ गांठ को चेक करवाओ, एक स्कैन करवाओ, क्योंकि किसी किसी जगह पे वो सस्ता है। अगर यूएसजी स्क्रोटम करवाते हो, अल्ट्रासाउंड स्क्रोटम करवाते हो तो सस्ता है, और स्क्रोटल डॉपलर करवाओगे तो वो थोड़ा महंगा पड़ता है। तो जो आपका दिल करे वो आप करवा सकते हो, ठीक है। किसी भी लैब पे जाओ और ये स्कैन जरूर करवाओ। स्कैन करवाने के बाद अगर आपको रिपोर्ट में कुछ लग रहा है, अलग लग रहा है, कुछ भी लग रहा है, या रिपोर्ट ऐसे लग रही है कि आपको कोई समझ नहीं आ रहा, तो आप बेचिंतित हो गए हमें भेज सकते हैं और उसका एनालाइज करके हमारी जो टीम है वो आपको कॉल करके आपको उसको डिटेल भी कर देगी। और अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा और आपको ये लग रहा है कि मैं ये बात आज तक मैंने किसी के शेयर नहीं करी है और अब तक मैं शेयर कर भी नहीं पाया, तो आप बेचिंतित होकर मेरे को कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। और नीचे दिए हुए नंबर पे मेरे को कॉल करिए, उस पर मेरा रिवर्ट ले लीजिए और आप अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं मेरे को, जिससे एनालाइज करके मैं आपको आंसर कर सकूं। और इसके साथ साथ अगर आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत समझ आई हो एपिडाइमल सिस्ट के बारे में, या कुछ ऐसा लगता है कि आपको टिश्यू की ग्रोथ हो रही है स्क्रोटम में, या कुछ भी ऐसा लग रही है गांठ सी बन रही है, तो आप वेट मत कीजिए, आप डिले मत कीजिए, एक जाइए, एक छोटा सा स्कैन करवाइए और आप चाहे उस स्कैन को फ़ोटो खींच के व्हाट्सएप पे नंबर दे रहा हूँ मैं, नीचे जो नंबर चल रहा है आप उस नंबर पे मेरे को व्हाट्सएप कर दीजिए, तो मेरे लिए ईजी टास्क हो जाएगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कुछ भी जानना है गांठ के बारे में, varicocele के बारे में, या आपको लगता है कि इनफर्टिलिटी हो रही है या स्पर्म काउंट कम बन रहे हैं, या इसके साथ साथ आपको नील स्पर्म काउंट के बारे में भी जानना, तो बेचिंतित होकर नीचे दिए हुए नंबर पे मेरे को अपने बारे में बता सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, या आप एक टेक्स्ट भी भेज सकते हैं। और इसी के साथ साथ अगर आपको वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो और आपको लगता है कि हाँ एक लाइक बनता है, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मुझे सुनना और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब दबा दीजिएगा। और इसी के साथ बाय, गुड बाय, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और नेक्स्ट आपकी कोई दिक्कत जो आप मुझसे समझना चाहते हैं उसके साथ। So bye.